नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आपने bcece le का एग्ज़ाम दिया है और आप बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कितना रैंक होना चाहिए एक बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये कट ऑफ लिस्ट है, ये 2021 का कट ऑफ लिस्ट है, ठीक है ना। कट ऑफ लिस्ट इक्कीस का है, उसी के अनुसार हम देखेंगे कि आपका कितना रैंक होना चाहिए कोई एक पर्टिकुलर ब्रांच लेने के लिए। उस ब्रांच के लिए भी एक पर्टिकुलर रैंक होता है, उस हिसाब से ही आपको मिलता है। ये जो लिस्ट है थोड़ा बहुत भारी करता है, 99% एक सेम ही रहता है अगर आप देखेंगे तो। तो चलिए देखते हैं और हम इस वीडियो में देखेंगे कि B C C, B C Bakhtiyarpur यानी कि बख्तियारपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के लिए आपको कितना रैंक लाना चाहिए, B C, B C C L में कितना रैंक आपका होना चाहिए जिसके अनुसार आपको ये कॉलेज मिल सकता है या फिर कोई ब्रांच इसमें मिल सकता है। चलिए देखते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों, ये है bcece le engineering 2021 का opening and closing rank of first round seat allotment का। इतने रैंक पे एडमिशन हुआ था स्टूडेंट्स का, इतना रैंक चाहिए तो आपको ये कॉलेज मिल सकता है, फर्स्ट राउंड में ही मिल जाएगा। bcce bakhtiyarpur में आपको सिविल इंजीनियरिंग लेने के लिए आपको 21 रैंक तक होना चाहिए और 21 रैंक तक आपका कैटेगरी रैंक भी होना चाहिए। उसके बाद सिविल इंजीनियरिंग में एस सी का लिए एस सी का आपका you are rank 150 होना चाहिए और 15 तक होना चाहिए, 15 तक होना चाहिए। देखिए ये you category, ये you are rank है, you are rank जो होता है और एक कैटेगरी रैंक होता है। तो बी सी का you are rank और E B W S E B C का you are rank होता है, ठीक। तो देखिए बी सी का ई बी सी के लिए आपको 54 रैंक लाने होंगे तभी आपको सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पे मिल सकता है। और अठ-, कैटेगरी रैंक आपको 18 होना चाहिए। ई डब्ल्यू एस का 78 रैंक होना चाहिए, उसके बाद 11 रैंक होना चाहिए। देखिए ये टॉप कॉलेज है इसलिए इसका जो कट ऑफ है वो हमेशा हाई जाता है। उसके बाद computer science and engineering branch के लिए डी क्यू में देखिए आपको 303 होना चाहिए। You are rank आपका इक्यानवे तक होगा you are rank तो आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। कैटेगरी रैंक भी इक्यानवे तक होगा तो ये मिल जाएगा। एस सी कैटेगरी के लिए देखिए 200 रैंक तक होना चाहिए। एस सी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 200 रैंक तक है आपका bcece le में, तो आपको ये कॉलेज मिल जाएगा और कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाएगा। ई बी सी के लिए 204 तक है और यहाँ पे 62 देख सकते हैं कैटेगरी रैंक है। ई डब्ल्यू एस के लिए एक सौ उनासी तक है और कैटेगरी रैंक 24 तक है। इतने अगर रैंक लाते हैं तो आपको ये कॉलेज फर्स्ट राउंड में ही आपको अलॉट कर दिया जाएगा अगर आप अच्छे से कॉलेज से आते हैं। चॉइस फिलिंग भी अच्छे से करेंगे तभी आपको कॉलेज मिल सकता है। तो उसके बाद है इलेक्ट्रिकल ब्रांच। इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए आपको इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए आपको you are rank 105 होना चाहिए। उसके बाद आप एस सी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 268 तक रैंक होना चाहिए और कैटेगरी रैंक 26 होना चाहिए। अगर बी सी कैटेगरी से आते हैं तो 118 रैंक होना चाहिए और 43 रैंक होना चाहिए कैटेगरी रैंक। और ए बी सी से आते हैं तो 191 तक होना चाहिए और 56 होना चाहिए। उसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग अगर चाहिए आपको तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपको you are rank देखिए 178 तक होना चाहिए, ठीक। और देखिए एस सी कैटेगरी से आते हैं तो 909 रैंक वाले को ये कॉलेज मिल सकता है। उसके बाद ए बी सी से आते हैं तो 237 रैंक वाले को भी कॉलेज मिल सकता है। आर सी जी से आते हैं तो 510 रैंक तक वाले को भी कॉलेज मिल जाता है। ए डब्ल्यू एस से आते हैं तो 322 तक वाले को भी ये कॉलेज मिल सकता है। अगर आपका रैंक इसी के आसपास है तो आप समझ लीजिए कि आपको ये फर्स्ट राउंड में मिल सकता है। अगर फर्स्ट राउंड में नहीं मिलता तो सेकेंड राउंड में भी आपको ये कॉलेज मिल सकता है। अगर इसके रैंक के आसपास अगर आपका रैंक अगर आता है तो आप समझ लीजिए कि आपको फर्स्ट नहीं तो सेकंड राउंड में ये कॉलेज मिलना तय है। ओके, तो अगर आपका bcece le में अच्छा रैंक है तो आप अपने चॉइस फिलिंग में ये कॉलेज का नाम जरूर डालिएगा। अगर आपको ये कॉलेज में कोई पर्टिकुलर ब्रांच चाहते हैं तो उस ब्रांच का पर्टिकुलर ऊपर डालिएगा, और नहीं तो ये कॉलेज में कोई भी ब्रांच चाहिए तो पूरा ब्रांच में अपने हिसाब से सजा लीजिएगा और चॉइस फिलिंग में उसी हिसाब से दीजिएगा, तो आपको ये कॉलेज मिल सकता है। और कोई और कोई भी डाउट हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है उसमें ज्वाइन हो सकते हैं, और साथ ही आप वीडियो कमेंट कर सकते हैं, हम उसको रिप्लाई देंगे अगर कोई भी डाउट हो आपके मन में तो। धन्यवाद।